Hello user, welcome back to our new episode. आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं Marg ERP 9 software में shortcut keys Part 2। आज की जो shortcut keys होने वाली है वो होने वाली है सेल बिल के अंदर में। सेल बिल के अंदर में कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग सी shortcut keys जिनसे आप अपनी वर्किंग स्पीड और अपनी बिलिंग स्पीड को और ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। जब भी आप सेल बिल बनाते हैं तो कुछ इस तरीके की विंडो आपको आपकी स्क्रीन पे दिखाई देती है। दिखाई देने के बाद में जब भी आप डेट के ऊपर में एंटर प्रेस करते हैं तो आपके सामने सबसे पहला जो ऑप्शन आता है वो आता है लेजर्स का। लेजर मतलब खाता, जो पार्टी के नाम होते हैं या पार्टी का अकाउंट होता है। अगर आप चाहे तो चलते सेल बिल के अंदर में नई पार्टी को क्रिएट करना चाहते हैं तो आप अपने कीबोर्ड से यहाँ पर F2 button press करेंगे। जैसे F2 button press करते हैं आपके सामने अंडर ग्रुप्स की विंडो ओपन हो जाती है और यहाँ पर जो सबसे पहला ऑप्शन आता है वो आता है सन्ड्री डेबिटर्स। आप इस वाले ऑप्शन पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे कि आपके सामने न्यू लेजर की विंडो ओपन हो गई है। इसका मतलब ये है कि आप चलते सेल बिल के अंदर में नया लेजर्स को क्रिएट कर सकते हैं। आपको फिर से एक एक्सक्लूसिव जगह जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने लेजर्स को कलेक्ट करके अपने इनवॉइस के अंदर में सिलेक्ट कर सकते हैं। नंबर 2, अगर आप चलते सेल बिल के अंदर में किसी प्रोडक्ट को एडिट करना चाहते हैं या फिर किसी प्रोडक्ट की मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर भी इसको भी कर सकते हैं। उसके लिए आप उस आइटम के ऊपर में जाके उसके ऊपर F3 button press कर देंगे। F3 button press करते ही आपके सामने मॉडिफाई की विंडो ओपन हो जाती है। ओपन हो जाने के बाद में आपको जो भी मॉडिफाई करना है, आप चाहे तो इसका प्रोडक्ट का नाम, इसकी पैकिंग, इसकी कंपनी, इसका HSN, GST, MRP, purchase rate, जो भी आप चेंजेस करना चाहते हैं वो चेंजेस करने के बाद एंड तक आप एंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद में सेव चेंज वाले बटन को एंटर प्रेस कर देंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे कि जो भी चेंजेस आपने इस आइटम के अंदर में किया था वो कंप्लीटली सक्सेस हो चुका है। अब आप इसे अपने इनवॉइस के अंदर में सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप चाहते हैं कि कोई नया आइटम क्रिएट करना तो आपको यहाँ से अपने कीबोर्ड से F2 button press करेंगे और न्यू प्रोडक्ट की विंडो आपके सामने ओपन हो जाती है। आप यहाँ से अपने प्रोडक्ट को ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद में एंड तक एंटर प्रेस करके इसको सेव कर देंगे और उसे अपने इनवॉइस के अंदर में सिलेक्ट कर लेंगे। तो Marg ERP के अंदर में चलते सेल बिल के अंदर में आप नया प्रोडक्ट को भी ऐड कर सकते हैं, साथ साथ में नए कोई भी प्रोडक्ट हो उस प्रोडक्ट को एडिट या मॉडिफाई भी कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप चलते सेल बिल के अंदर में चाहते हैं कि किसी प्रोडक्ट को या कोई भी प्रोडक्ट है उसका रेट लास्ट टाइम हमने किस रेट में इसे सेल किया था, तो आप अगर वो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्वांटिटी वाले ऑप्शन में आएंगे और क्वांटिटी वाले ऑप्शन में अपने कीबोर्ड से F9 button को प्रेस करेंगे।
F9 button को प्रेस करते ही आपके सामने डिटेल की विंडो आ जाती है, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आता है परचेज डिटेल। अगर आप चाहते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है इसकी परचेज रेट लास्ट टाइम क्या था वो देखना चाहते हैं तो आप परचेज डिटेल के ऊपर में एंटर प्रेस कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पर एंटर प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर उस पार्टी का नाम, उसका बिल नंबर, उसकी डेट, क्वांटिटी और साथ साथ में लास्ट टाइम जिस रेट में आपने उसे परचेज किया था वो परचेज रेट आपको यहाँ पर दिखाई देता है। उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आता है सेल टू पार्टी। अगर आप सिर्फ ये देखना चाहते हैं कि लास्ट टाइम इस पार्टी को हमने किस रेट में सेल किया था तो आप यहाँ से उस रेट को भी देख सकते हैं। इसके लिए आप सेल टू पार्टी वाले ऑप्शन पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके की विंडो ओपन हो जाती है, जिसमें यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो बिल नंबर के साथ साथ में बिल की डेट, उसकी क्वांटिटी और साथ साथ में आपको रेट भी आपको दिखाई देता है। उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आता है sale to all. Sale to all का मतलब होता है कि ये प्रोडक्ट आपने सभी पार्टियों को किस किस रेट में सेल किया था, तो आप यहाँ से इसको भी देख सकते हैं। इसके लिए आप इसके ऊपर में एंटर प्रेस करते हैं तो एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे कि यहाँ पर जितनी भी पार्टियों को आपने ये प्रोडक्ट सेल किया था उसकी पार्टी का नाम, बिल नंबर, डेट, क्वांटिटी और लास्ट टाइम जो रेट में सेल किया था वो रेट भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो कुछ इस तरीके की जो यूनिक सी shortcut keys है जिससे आप अपनी बिलिंग स्पीड को भी बढ़ा सकते हैं, साथ साथ में अपने बिजनेस की एनालिसिस करने में भी आपको बहुत सारी मदद यहाँ से मिल सकती है। ये इन्फॉर्मेशन आपको हमारी कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.